नमस्कार फ्रेंड्स लागू हुआ तो उस समय किन किन लोगों को नागरिक्ता दे गई इसके बारे में आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं भारतिया स्विधान के भागदो नागरिक्ता के बारे में अगर अनुछेद के हम बात कर अब हम देख लेते हैं अनुचेद 5, अनुचेद 5 में जिस परकार की नागरिक्ता का वर्णन किया गया है, वो है सविधान के प्रारम में यानि 26 जनवरी 1950 को जब सविधान लागू हुआ, उस समय किस परकार जो है नागरिक्ता दे गई, तो सबसे पहले इसमें तीन तरह की नागरिक्ता का प्रावदान किया गया है, सबसे पहले है उसका जनम भारत में हुआ हो, यदि किसी वेक्ति को नागरिक्ता दे जाती है, तो उसका इस अधार पर दे जा सकती है कि उसका जनम भारत में हुआ है, दूसरा है उसके माता-पिता का जनम भारत में, अगर उसका पांच वर्स पहले से वो वेक्ति भारत में रह रहा हूँ जरूरी नहीं है कि ये तिनों ही सर्थे लागू हो अगर इन तिनों में से एक सर्थ लागू होती है तो वेक्ति को भारत की नागरिक्ता दी जा सकती है अब बात करते हैं अनुछे 6 की पाकिस्तान से भारत आये लेकिन जो लोग 19 जुलाई और 1948 से पहले आ गए उनको तो नागरिक्ता दी गई लेकिन 19 जुलाई 1948 के बाद जो लोग भारत में आये थे उनको नागरिक्ता देने के लिए पहले एक परमिट की आवशकता होती थी और परमिट मिलने के बाद भी 6 मेने अगर वो भारत में उससे पहले से ही या तेया होगया था कि विवाजन होगा तो कुछ लोग पहले ही भारत चोड़कर पाकिस्तान जहां पे मार्ट 17 37 के बाद जो लोग भारत से उस इलाके में चले गए जो जहांपे की पाकिस्तान का निर्मान होना था लेकिन बाद में वो किनी कारणों से वापस भारत में आ गए तो ऐसे लोगों को भी भारत में नागरिकता दी गई लेकिन पहले उनको भी एक परमिट जो है अपलाई करना भारतिये है जिस समें भारत जो है सवतंतरता संग्राम की लड़ाई लड़ रहा था उस समें कुछ लोग ऐसे भी थे जो भारत से बाहर दूसरे देशों से जो है भारत के लिए सवतंतरता संग्राम में भाग ले रहे थे जैसे कि लाला हर्द्याल जो सैन फ्रांसिस्को से भा बारतिय नागरिक्ता देने का प्रावधान अनुचेद आठ में किया गया अब है अनुचेद नो अनुचेद नो में कहा गया है कि अगर कोई भी वेक्ति अपनी स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिक्ता अरजित कर लेता है तो उसकी भारतिय नागरिक्ता जो है समाप् नागरिक्ता का बना रहना जब तक वेक्ति कोई देश विरोधी कारे नहीं करेगा यानि अगर कोई वेक्ति जब तक देश विरोधी कारे नहीं करता है और सविधान के अनुसार कारे करता है तो उसको उसकी नागरिक्ता समाप्त नहीं की जा सकती यानि हम किसी वेक्ति की ना कानून बनाने की जो सकती है वो संसद के पास होगी और किस की गरह मंतरा ले के पास यानि जो संसद जो कानून बनाएगी वो गरह मंतरा ले के अनुसार संसद नागरिक्ता के कानून बनाएगी ये तो अनुछेद्म में जो बात की गई है नागरिक्ता की ये उस टाइम की है जब सविधान लागू हुआ, लेकिन उसके बाद जो संसद नागरिक्ता पर कानून लेके आई, उसके बारे में हम आगे बात करते हैं, पहले इनको एक बार रिकॉल कर लेते हैं, अनुछेद पांच में कहा गया है, तीन अधार पे नागरिक्ता दी जाएगी, कि उसका जनम भारत में हुआ हो, उसके माता-पिता का जनम भारत में हुआ हो, या सुईधान लागू होने से पांच साल पहले से वो भारत में रह रहा हो, अब बात करते हैं अनुछेद 6 की, पाकिस्तान से भारत आये लोगों की नागरिक्ता, और अनुछेद 7 में पाकिस्तान गए नागरिक्ता स्वेच्छा से ग्रैन करता है, तो उसकी भारत की नागरिक्ता समाप्थ हो जाएगी, अनुछेद 10 में नागरिक्ता का बना रहना, और अनुछेद 11 में संसद की नागरिक्ता पर जो कानून बनाने की सकती है, वो, तो अब बात करते हैं, संसद के दवारा जो नागरिक्ता से समंधित कानून बनाए गए, तो सबसे पहले नागरिक्ता अधिनियम कब लाया गया, 1955 में। लेकिन बाद में उसमें सुधारकी भी आव सकता पड़ी, तो कब कब किया गया, 1986, 1902 में, 2003, 2005, इस पर का 2015 और 2019 में भी कुछ नागरिक्ता से समंधित अनून लाये गए, अब बात करते हैं, 1905 में जो नागरिक्ता अधिनियम लाया गया, उसमें किन आधारों पे नागरिक्ता दी गई, तो सबसे पहले है, जनम के आधार पर, नागरिक्ता अधिनियम 1955 में, जो सबसे पहले जनम के आधार पर नागरिक्ता दी गई, उसमें कहा गया कि, अगर कोई भी वेक्ती भारत में जनम लेता है, कोई भी बच्चा, तो उसको भारत की नागरिक्ता दी जाएगी, लेकिन बाद में सुधार किया गया क्योंकि इसका मिश्यूज होने लगा जैसे पाकिस्तान से कोई और यहां पे आती उसका अगर बच्चा यहां पैदा होगा तो उसको भारत की नागरिक्ता दे दी जाएगी तो इस तरह से वो बच्चा बड़ा होके चाहे आतकवादी भी बन सकता है तो इस परकार इसका मिश्यूज होने लगा तो 1986 में इसमें सुधार किया गया और कहा गया कि अगर किसी बच्चे का भारत में जनम होता है तो उसे तबी नागरिक्ता दी जाएगी जब उसके माता-पिता में से एक के पास भारत की नागरिक्ता होगी लेकिन बाद में क्या हुआ इसमें भी सुधार किया गया था 2003 में क्योंकि जब भी कोई और पाकिस्तान से जैसे कोई वेक्ती आया और उसने यहां पे आकर साधी कर ली और शादी करने के बाद अगर जो वो लड़की है तो उसको भारत की नागरिकता प्राप्त होगी तो अगर उसका बच्चा है तो उसको भी नागरिकता मिल जाती तो इसका भी मिश्यूज होने लगा तो 2003 में क्या किया गया माता और पिता दोनों के लिए वेलिड कर दिया गया यानि एक को अगर भारत की नागरिकता है तो दूसरे के पास इसका वेलिड प्रूफ होना चाहिए ऐसे नहीं है कि कोई वेक्ति पाकिस्तान से यां गूमने आया शादी कर ली अगर 6 मेने रहा और उसके बाद अगर वो बच्चा होता है तो उसको नागरिकता मिल जाएगी ऐसा नहीं है इसके लिए वेलिड प्रूफ की आवशकता है दूसरा है वंस के आधार पर वंस के आधार पर जो हमारे सुईधान में नागरिकता दे गई उसमें कहा गया कि अगर बच्चे का पिता भारती है तो उसको भारत की नागरिकता दी जाएगी लेकिन बाद में महिलाओं ने इस पे सुप्रीम कोर्ट में केस कर दिया कि ये अगर हमारे सुईधान में समानता का अधिकार दिया गया है तो अगर ये वंसके अधार पर दिया जाएगा तो ये हमारे साथ ऐस मानता होगी तो बाद में इसमें भी सुधार किया गया और 1922 में में ये सुधार किया गया जिसमें कहा गया कि माता पिता दोनों को ही अगर वंसके अधार पर नागरिकता दी जाएगी तीसरा है, पंजिकरण के अधार पर, पंजिकरण के अधार पर नागरिक्ता किस परकार दी जाती है, है, अगर कोई वेक्ती, 7 साल भाषां में रहता है, और उसके बाद पंजिकरण करता है, यानिन जिस समय वह पंजिकरण करता है, उस समय वह 7 साल से भारत में रह रह रहा हूं, उसके लिए भी कोई valid proof चाहिए ऐसे तो कोई भी जैसे पाकिस्तान से कोई आतंगवादी आते हैं वो 7 साल यहां रहेंगे और उनकों भारतिय नागरिक्ता प्राप्त हो जाएगी ऐसा नहीं है इसके लिए कोई valid proof चाहिए या तो उसने भारत में आके किसी भी भारतिय के साथ शादी कर ली हो या फिर वो यहां पे क्या काम करता है उसकी पूरी जानकारी गरेम अंत्राले में दी जाएगी उसके बाद ही गरेम अंत्राले यह त्याय करेगा कि उसको भारत की नागरिक्ता दी जाएगी या नहीं देशी करण के आधार पर नागरिक्ता ये नागरिक्ता उन वेक्तियों को दी जाती है जो कम से कम दस वर्सों तक दस वर्सों से भारत में रह रहा हो और भारतिय स्विधान में जो 22 भासाओं का जिकर किया गया है उन में से एक भासा जानता हो यानि बोलता भी हो समसता भी हो और कला या विज्ञान में किसी एक छेतर में उसको ख्याती प्राप्त हो तो ही देशी करण के आधार पर नागरिकता दी जाएगी और पांचुआ है अरजित भूमी यदि भारत किसी भी छेतर पर अपना कबजा स्थापित कर लेता है तो वहां के नागरिकों को भी भारती नागरिकता दी जाएगी जैसे अगर हम बात करें 1962 में जब परडी चेरी का यानि अब इसका क्या नम है पुद्दू चेरी पुद्दू चेरी का जब भारत में विल्या किया गया तो उसको वहां के नागरिकों को 1955 के अधिनियम के तहत 1962 में नागरिकता जो है भारत की नागरिकता दे दी गई और इसी तरह सिक्किम की अगर बात करें तो 1975 से पहले सिक्किम क्या था भारत का हिंसा नहीं था और 1975 के बाद जब भारत का हिंसा बन गया सिक्किम तो वहां के नागरिकों को भी भारत की नागरिकता दे दी गई अब बात करते हैं कि किन किन आधारों पर नागरिक्ता से वंचित भी किया जा सकता है तो आपने देखा कि पांच आधार ऐसे हैं जिन पर नागरिक्ता दी जा सकती है अब उन तीन आधारों की बात करते हैं यानि तीन आधारों पर वंचित भी किया जा सकता है सबसे पहले है त्याग अगर कोई वेक्ती अपनी इच्छा से भारत की नागरिक्ता का त्याग करता है तो उसको भारत की नागरिक्ता से उसको मुक्त कर दिया जाएगा यानि कोई वेक्ती दूसरे देश में जाकी नागरिक्ता ले लेता है और भारत की नागरिक्ता को त्याग देता है, तो उस परकार भी नागरिक्ता समाप्थ हो जाएगी, और दूसरा है, बर्खास्त, यानि अगर कोई वेक्ती दूसरे देश की नागरिक्ता लेता है, अगर भारत की नागरिक्ता नहीं त्यागता है, तो भी उसकी नागरिक्ता जो है समाप्थ हो जाएगी जैसे वे दूसरी देश की नागरिक्ता लेगा उसकी भारत की नागरिक्ता समाप्थ हो जाएगी और तीसरा है वंचित अब किन-किन आधारों पर नागरिक्ता से वंचित भी किया जा सकता है एक तो है समय त्याग करता है और दूसरा अगर कोई वेक्ति सविधान के परती अनादर जताता है तो भी उसकी भारत की नागरिक्ता समाप्त कर दी जाएगी अगर युद्ध वगेरा चल रहा हो उस समय अगर कोई वेक्ति सत्रु देश के साथ समन स्तापित करता है या फिर उसे राष्ट्र विरोधी कोई सूचना देता है तो भी उसकी देश की नागरिक्ता समाप्त हो जाएगी अब बात करते हैं भारतिय जो नागरिक्ता है यानि भारत में किस परकार की नागरिक्ता का वर्णन है तो वो है एकल नागरिक्ता यानि भारत में जितने भी लोग रहते हैं उनको एक इतरह की नागरिक्ता प्राप्त है वो है भारतियता यानि ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति हरियाना पंजाब ये उतर परदेश कहीं भी रह रहा है तो उसको उस राज्ये की नागरिक्ता प्राप्त नहीं होगी उसे केवल एक प्रकार की नागरिक्ता दी जाएगी और वो है भारतिय नागरिक्ता जैसे कि अगर हम अमेरिका और स् राजय में वो रहते हैं लेकिन भारत में एसा नहीं है भारत राजयों का जो संग है उने राजयों को प्रसासनिक स्विधा के लिए बांटा गया है नहीं कि वहां की नागरिक्ता लोगों को दी गई है तो भारत में सिरफ एकल नागरिक्ता है वो है भारत ये नागरिक्ता त अन्यवाद